Hello and Assalamualaikum everyone. Welcome back to the class of Ammar Murtazad channel Physics is the finest and easiest way to learn the concepts of physics actually. So, previous video में हमने बात की थी types of quantities की और उसके इलावा unit को define किया था. इस video में जो है आज हम बात करने जा रहे ही types of physical quantities की. पिछली video में मेरा ये था कि मैं यही जो आज का lecture है वो पिछली video में ही जो है वो समेटनों लेकिन क्योंकि काफी बड़ी हो गई थी video मतलब 12-16 मिनट की दगरिमन हो गई थी तो इस वज़ा से इस lecture को अलग करना पढ़ा क्य कि छोटी video हो concept जो है वो जल्दी से आपको सिर्फ एक ही चीज़ कर दें क्योंकि जब double हो जाती है चीज़ी यह ठिपल हो जाती है तो आप जो है वो नहीं समवाल सकते तो यही कोशच है कि छोटी video हो लेकिन concept जो हर एक चीज़ का अलग जो है वो मैं देखा हूँ तो वहाँ पर मुझे यह करते होगे थी कि physical quantities यही इडिंदी थी तो वहाँ अगर आपने वोट वीडियो देखें तो यह जो physical का वर्ड है वो थोड़ा जो है वो कारले क्योंकि टाइपस ओफ क्वाइंटिटीज थी वो ठीक है तो आज हम बात करेंगे types of physical quantities की क्योंकि physical quantities are those quantities which are measurable और मैंने आपको बताया था कि दो किसम की जो है वो quantities होती है physical quantity होती है दूसरी जो होती है वो non-physical quantity होती है तो आज जो हम measurable quantities होती है physical उनकी जो है वो बात करेंगे उसके हवाले से मैं कोशिश करूँगा कि पूरा का पूरा concept आपके दिमाग में आ जाए और इसका एक श हैं लेकिन उससे पहले कि मैं वीडियो को स्टार्ट अपना lecture स्टार्ट करूँ आपसे रिकेस्ट है कि अगर आप अभी तक इस चैनल पर हमारी family का इसा नहीं है मतलब आप इसको अभी तक subscribe आपने नहीं किया तो जल्दी से जाए और subscribe कर लीजिए और bell icon को जरूर दबाद कि बहुत सारी वीडियो अभी आने वाली हैं बहुत सारी helpful वीडियो आने वाली हैं मैं चाहता हूं कि वह आपसे मिसना हो और कि अगर आप सब्सक्राइब करके पर bell icon को दबा देंगे तो वह notification की फार में आपको मिलती रहेंगी वीडियो और इसके लावा शेयर भी करते रह तो types of physical quantities physical quantities की मैली जो होती है वो दो types जो है वो बतारी जाती है एक fundamental quantities और दूसरी drive quantities लेकिन जो supplementary quantities है वो उनका जो है वो scientist ने फैसला नहीं कर पाए तो उसको जो है वो किस जो है वो category में रखा जाए ये जो quantity है वो related है angles से इसमें दो ही quantities हैं वो है angles की लेकिन हम तीनों ही पढ़ेंगे क्योंकि ये books में आती भी है तो हम तीनों की study करेंगे शुरू करते हैं fundamental quantities या best quantities इनको बोला जाता है और fundamental और best quantities और those quantities ये पहले पहले जो था वो fundamental quantities थी तीन इन नंबर ठीक है तो जब physics का जो scope बढ़ा physics की study बढ़ी और innovations आएं बहुत सारे study हो गई तो बहुत सारे चीज़ें भी discover हो गई अब जो बहुत सारे चीज़ें डिस्कवर हो गई तो उनको ये जो तीन में fundamental ये बेस quantities थी वो जो है नहीं कर पा रही थी define तो उसके बाद जो है वो तीन से बढ़कर साथ physical जो fundamental physical quantities बन गई ठीक है fundamental quantities जो बन गई पर साथ बन गई ठीक पहले कौन सी थी पहले सिर्फ और सिर्फ ये तीनों ही थी ठीक है length, mass, time ये तीनों quantities पहले physics में हर एक वो specify करती थी लेकिन फिर जो है वो ये नहीं कर पा रही थी क्योंकि फिजीकल quantities of those quantities बिचा मेराब मुझी temperature होता है मैं डॉक्टर के पास जाता हूँ वो किसे मेर करेगा मेर बॉडी को temperature जाहिरी बात है thermometer से और उस वकत अगर आप इनको देखें तो इसमें किसी भी जगा पर thermometer का यानि temperature को measure करने का कोई कोई भी unit मतलब उसके इलावा कोई quantity नहीं थी तो ये किस से जो है वो define हो सकता है तो उसके बाद जो है वो scientist ने इन साथ quantities को introduce कर वाया और इन्हें fundamental और best quantities का नाम दिया इसका आप best quantities भी कर सकते हैं ठीक है तो number one है जी length, length को A से भी हम denote करते हैं उसके बाद उसका SI सिस्टम में उसका unit है meter उसकी symbol है aim फिर आज जाता है but कौन सी aim small aim उसके बाद मास का capital aim उसकी symbol ठीक जो हम denote करते हैं वो है और उसके इलावा जो है unit उसका किलोग्राम में उसके जो है unit की symbol है वो है आपकी kg फिर आजाता है time ताइम जो है आपका उसका जो उसको हम denote T से करते हैं उसका जो unit है वो second है उसके बाद उसको भी small A से denote किया जाता है क्योंकि यह महीर बाद में बड़ी यह जी electric current उसको हम महीर करते हैं MPL ठीक है तो MPL को capital A से denote के जाता है फिर आजाता है thermodynamic temperature तो इसको हम sometimes theta से भी जो है वो denote कर नहीं है आप जो है थीटा से हम इसको जो है वो कभी कवार जो है यूज करते है थीटा thermodynamic temperature की जगा पर ठीक है तो इसका जो unit है वो है SI system में Kelvin उसके बाद इसकी symbol है capital K फिर आजाता है 6th पे amount of substance इसका जो unit है वो है mole लेकर इसकी जो symbol है उसमें सिर्फ E को कार देते हैं सिर्फ mole हो जाता है ठीक है उसका जो unit है SI system उसका candle है और उसकी जो symbol है उसको हम लिखते है CD लेकर सिमॉल में ठीक है यह हो गई ही साथ basic quantities fundamental quantities ठीक है जो के measurable है बाकी जो quantities है जो भी quantity है वो है drive quantity जो के हम in से drive करते हैं अब यह देख लीजिएगा इन मैसे ही हम drive करेंगे जो भी आभी quantity आएगी वो उसको हम drive quantity करेंगे अब let's suppose मैं आपको वहाँ पर सिर्फ दो example दिये हैं लेकिन बहुत साथ जो है वो drive quantities है अब इसको देखी जेए पर drive quantities है इसमें क्या है कि velocity है velocity के जो formula है वो है distance the distance per unit time ठीक है तो distance upon time अब distance जो है वो है जहरी बात है length length जो है उसको हम l ठीक है length upon time भी जो है वो बिल्कुल fundamental quantity है तो यह जो है length upon time यह इसको हम यहाँ पर ले गए base quantity से हमने इसको relate कर दिया ठीक है तो velocity distance upon time अब distance को measure करते हैं हम length से upon time तो यह क्या हो गई quantity यह quantity हो गई इधर drive quantity ठीक है फिर हम देखते हैं acceleration को जब velocity बढ़ती है पर ली time से तो हमें जो है वो acceleration produce होती है ठीक है अब अगर हम मैं बढ़ता हूँ मेरी velocity बढ़ती है तो acceleration जो है वो actually क्या करेगी बढ़ेगी हम गाड़ी चलाते हैं गाड़ी में जब velocity बढ़ती है time के साथ से तो उसकी acceleration जो है वो बढ़ेगी तो velocity को तो हमें बढ़ता है अब हम अभी अभी पढ़के आए कि velocity बराबर होती है length upon time के ठीक है तो velocity की जगह पे हमने length upon time तो दे दिया length upon time तो यह तो दे दिया फिर क्या हो है और है इसके साथ time तो time पहले भी देखा हमने कि फंटामेंटल quantity तो already है तो इसमें हमने क्या करना है multiply करना है तो यह हो गया जी multiply इससे तो यह हमने इसको best quantity से relate करवा दिया देखें अब यह भी इसमें से drive हुई है acceleration velocity भी इसमें से drive हुई है force है pressure है और बहुत सारी क्वाइ quantities है drive quantities वो इन से ही drive हुई है यानि base quantities से या fundamental quantities से ठीक है तो drive quantities बहुत सारी है अब velocity को हम कैसे V से denote करते हैं acceleration को ACC से denote करते हैं ऐससे sometimes ठीक है सो बहुत सारी चीज़े हैं लेकिन force हैं लेकिन force को हम force को हम F से capital S से denote करते हैं pressure को हम पी से denote करते हैं ठीक है तो यह हो गई ही यह हो गई दो quantities एक फंडामेंटल एक ड्राइब कोईटी तो थैर पे आता है सप्लीमेंट्री कोईटी इस जो है वो एंगिल से हैं ठीक है एंगिल से इस दौनों में ज्यादा इसमें फरक यही है सरेफ कि प्लेन एंगिल वह एंगिल है जब देखें आप एक सरकल ले लेते हैं सरकल है यह और यह लाइन यहां पर किसी भी जगा पे आप इसको कट कर लें और यह एल वन लाइन हो गई और इसको आप ऐसे सेंटर से मिला दें और यह लेट सपोस हो गई एल टू लाइन तो इस एल टू को भी इससे मिला दें अब यह लाइन हमने क्या किया है कहीं से भी ले ली है औ ये जो है, आर्क से सेंटर जो भी इसका फास्ला है ये एक जो है वो जैसे के कपी काटते हैं नह तो ये केक डबिट्सakra neat-suppose ही कह लिक है तो plane angle का unit है वो मयर करते हैं वो radian निकलते हैं ठीक उसकी जो symbol है RAD small alphabet बे हम लेते हैं उसके बाद है जी solid angle Solid angle वो angles होती है अदे हैं एक ice cream का cond है ना cond है ठीक अब ये जो है actually आप इसको मैं किसी भी circle में जो है वो substandard करता हूँ अब ये अंदर रहूंगी अब ये जो है कौन की shape में अब यहां होते हैं यह वो चीज़ नहीं यह एक line है दूसरी line यह कौन की shape में S से कोई जेना angle अब बनती है कौन की last क्या होती है angle बनती है अब जनापर वो angle बनती है उस angle को हम बोलते है solid angle और इसका जो unit है वो है steradian जिसको हम SR से symbol है उसकी और इस से denote करते हैं ठीक है तो यह ही थी आज जो के physical quantities की यह तीनों टाइप्स हैं fundamental drive और supplementary quantities fundamental seven है drive बहुत सारी है supplementary दो ही है और यह जो है इनके SI system में यह मैं आपको बता दूँ कि SI system में इनके यह units है तो इनको भी यह मैं आपको बता दूँ कि यह पहले बहुत सारी system थे लेकिन फिर 1960 में क्या हुआ था 1960 में conference हुई थी पैरिस में जिसमें बहुत मुलकों के scientist आये थे और वहां पर यह agreement हुआ था कि अब जो है वो दुनिया में यही system of units चलेंगे SI system means international system वहां पर यह conference के बाद यह decide हुआ था कि यह साथ ही जो है वो units अब चलेंगे ठीक है सो इसको आग नोट कर लीजिए इसका screenshot ले लीजिए और इसके बाद जो है वो कल की जो हमारी topic होगी वो होगी dimensions पे कल का class पे नहीं मिस करना बहुत important topic है और exam में भी आती है यह भी बहुत important है जब भी आप कोई visit सा भुक खुलते हैं तो इनका जो है वो पहला-पहला session होता ह इनकी पहली पहली जगा होगी है तो यह बहुत साथ जबूरी है इन चीजों का पैस होना ठीक है तो इसका screenshot ले लीजिए और अगर आपने अभी लग इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और bell icon को दबा दीजिए मिलते हैं next video मे हैं और next video में हम बात करेंगे dimensions की इसका screenshot ले लीजिए अब